Hello all of you and welcome to one more video. Guys, this video is about IRSE, Indian Railway Services of Engineers. In short, civil engineers के लिए क्या-क्या पोस्टिंग्स होती है, क्या-क्या जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती है, ये सब कुछ चीज़ें हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। सो, सबसे पहले डिस्कस कर लेते हैं कि कौन सी पॉसिबल पोस्टिंग्स हो सकती है जब आप जूनियर स्केल में ज्वाइन करते हो। तो दोस्तों यहाँ चार पॉसिबल पोस्टिंग्स हैं, जिसमें से मैंने साइड में इनके परसेंटेजेस भी लिखे हैं कि कितने परसेंटेज आपको चांसेस है कि वो पोस्टिंग मिल जाए। 90% of time you will be ADN open line. Open line मतलब सेक्शनल जॉब्स आपके होंगे, आपके नाम पे एक डेजिग्नेटेड अमाउंट ऑफ किलोमीटर का सेक्शन होता है, उसका आपको टेक केयर करना है, उसकी आपको मेंटेनेंस एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होंगी। वो सब चीज़ें हम डिटेल में देखेंगे, डोंट वरी। तो जैसे मैंने आपको बताया 90% of time you will be ADN open line. 5% of time chances ये है कि आप एईएन ट्रैक मशीन भी बन सकते हो। ट्रैक मशीन जो भी ट्रैक होता है उसके मेंटेनेंस के लिए बहुत ज़्यादा मशीन्स होती है एंड इन सभी का मेंटेनेंस एंड इनका, जो भी शेड्यूल्स होते हैं, रिपेयरिंग शेड्यूल्स, उन सबको टैकल करना ये एईएन ट्रैक मशीन का काम होता है। 5% चांसेस है उसके एंड रिमेनिंग 5% जो होते हैं वो ब्रिजेस के लिए होता है। ब्रिज जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं एंड काफ़ी पुराना department है, तो उसके लिए भी एक ऑफिसर होता है एंड उन्हें कहेंगे एईएन ब्रिज। एक बहुत रेयर पॉसिबिलिटी होती है एईएन कंस्ट्रक्शन। जैसे मैंने आपको पहले भी बताया होगा कि कंस्ट्रक्शन में जाने के लिए आपको एक्सपीरियंस की ज़रूरत होती है, इसीलिए पहली पोस्टिंग जनरली कंस्ट्रक्शन में नहीं देते हैं। स्टिल मैंने एक बहुत माइन्यूट पॉसिबिलिटी के साथ यहाँ पे ये एईएन कंस्ट्रक्शन की भी पोस्टिंग लिखी है। सो, इन चारों पोस्टिंग में हम लोग जानने वाले हैं कि एडीएन ओपन लाइन का काम क्या होता है एंड इन्हीं सब चीज़ों से हम पैरेलली बाकी पोस्टिंग्स का भी समझ लेंगे। So without wasting any time let's get started. So generally एक एईएन तीन departments को हेड करता है। सबसे पहला होता है पीवे department, उसके बाद works department and then track machine department. So railway track के लिए जो भी प्रिवेंटिव मेंटेनेंसेस होते हैं वो सब कैरी आउट करना, उन्हें टाइमली कैरी करना without hampering any train movement, ये सबसे इंपॉर्टेंट रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। एंड यहाँ पे इंजीनियरिंग ब्लॉक टर्म आती है। इंजीनियरिंग ब्लॉक का मतलब यही है कि for certain amount of time railway traffic जो है उस पर्टिकुलर सेक्शन पे रुक जाएगा एंड जो भी मेंटेनेंसेस हैं वो करेंगे। जनरली जो ब्लॉक लिए जाते हैं उसमें स्पीड रिस्ट्रिक्शंस दिए जाते हैं, उसके बाद मूवमेंट जो है वो काफ़ी स्लो करा दी जाती है, जिसके वजह से जो भी मेंटेनेंसेस चल रहे हैं, जो भी मशीन्स ऑपरेट कर रही है, उन्हें कोई दिक्कत ना हो।
इन ब्लॉक्स में generally manual as well as machine दोनों का ही यूज़ किया जाता है। सो, यहाँ बहुत सी टाइप की मशीन्स यूज़ की जाती है, जैसे टैम्पिंग मशीन हो गई, पैकिंग मशीन हो गई, बलास्ट क्लीनिंग मशीन हो गई, क्विक रिलेइंग सिस्टम्स हो गई। इनके बेसिस पे अलग-अलग टाइप के जो ब्लॉक्स हैं इन्हें नेमिंग की जाती है। तो जनरली अगर आप रेलवे के कंसर्न में होंगे तो आपने P Q R S block, B C M block, ये सब चीज़ें सुनी होंगी। तो ये जो है मशीन कौन सी टाइप यूज़ हो रही है उसके ऊपर इस ब्लॉक का नेमिंग दिया जाता है। सो पीवे department में ट्रैक का इंस्पेक्शन एंड मेंटेनेंस एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल है एंड इसके लिए एक डेडिकेटेड सॉफ्टवेयर भी बनाया जा चुका है which is nothing but T M S. इसके अलावा जो भी नया वर्क प्रपोज हुआ है एंड उसे एग्जीक्यूट करना है ये पीवे department ही करेगा। कंस्ट्रक्शन का जो स्कोप है वो नए लाइंस के लिए होता है, वेयरएज पुरानी जो लाइंस हैं उनको कोई भी डैमेजेस आए या फिर कोई रिप्लेसमेंट करना है तो वो सब चीज़ें पीवे department ही करेगा। सो ट्रैक की कंडीशन मॉनिटर करने के लिए ए ई एन के अंडर एक ओ एम एस ट्रेन भी होती है। O M S is nothing but oscillation monitoring system and इसका जनरली इंस्पेक्शन पर मंथ किया जाता है। इससे जो भी ट्रैक में अंडुलेशंस है, ऑसिलेशंस है, उन्हें मॉनिटर करके जहाँ पे भी ज़रूरत है वहाँ पे रेक्टिफिकेशन किया जाएगा। सो ये ओ एम एस एक छोटी सी ट्रेन होती है जिसमें ऑसिलोमीटर फिक्स होता है एंड जब भी आपके सेक्शन में इसका रन होगा at a particular speed, then वहाँ पे आपको अंडुलेशंस पता चलती है एंड उस पर्टिकुलर पॉइंट पे आप रिपेयर्स जो है वो फ्यूचर में प्लान कर सकते हो। तो ये एक तरीके का इंस्पेक्शन हो गया। इसके अलावा ए ई एन के पास एक पुश ट्रॉली भी होती है जिसमें उन्हें इंस्पेक्शन करना होता है अपने सेक्शन का। तो आप देख सकते हो ये पुश ट्रॉली है। अभी करंटली सिस्टम में मोटर ट्रॉलीज भी आ गई है एंड इसके भी इंस्पेक्शन शेड्यूल्स होते हैं एंड उन शेड्यूल्स को फॉलो करके आपको मोटर ट्रॉली इंस्पेक्शन करना पड़ता है। इसके अलावा एक अल्ट्रासोनिक फ्लो डिटेक्शन सिस्टम भी इंस्टॉल्ड होता है एंड इसके लिए एक डेडिकेटेड एसएससी सेक्शन इंजीनियर होगा एंड उनका काम बेसिकली यही है ट्रैक के अंदर जो भी क्रैक जनरेशन या प्रोपोगेशन हो रहा है उसे डिटेक्ट करे before failure. So complete section में ये जो अल्ट्रासोनिक फ्लो डिटेक्शन सिस्टम है इसे मूव कराया जाता है ऑन रेल्स एंड इसमें अगर कहीं पे भी क्रैक दिख रहा है तो वो ग्राफिकल डिस्प्ले पे विजिबल होता है एंड इससे अगेन आपको पता चल जाएगा कि कहाँ पे पॉसिबल फेलियर हो सकता था। सो पीवे के अंदर बहुत ज़्यादा मैन पावर होता है एंड इस मैन पावर को मैनेज करना, let it be railway man power या फिर कॉन्ट्रैक्टेड मैन पावर, इन दोनों का ही मैनेजमेंट जो है वो कम्प्लीटली ए ई एन के अंडर आता है। पीवे के लिए एक डेडिकेटेड सेक्शन इंजीनियर होंगे एंड, uh, वो डायरेक्टली मैन पावर को कंट्रोल करेंगे, वेयर एज उनको जो भी गाइडेंस है वो ए ई एन से ही मिलेगा। सो, जैसे मैंने आपको बहुत सी ट्रैक रिलेटेड मशीन्स के बारे में बताया, तो इन सभी मशीन्स का day to day maintenance and इनका पर्टिकुलर सेक्शन को अलोकेशन, ये सभी जो है वो ए ई एन ट्रैक मशीन के अंडर आता है।
इनका डे टू डे मेंटेनेंस जो है वो ए एन ट्रैक मशीन करेंगे, वेराज इनका जो पीरियोडिक ओवरहॉल होगा वो मैकेनिकल department करेगा। सो एक पर्टिकुलर टाइम के बाद इनका जब पीरियोडिक ओवरहॉल की डेट आ जाती है तब इन्हें भेजना पड़ता है टू दी नियरेस्ट वर्कशॉप। यहाँ वहाँ पे उनका जो, अ, कंप्लीट प्रिवेंटिव मेंटेनेंस है वो होता है within a specific amount of time. Now let us discuss about the next department which is nothing but works department. तो वर्क्स department को भी ए एन ही हेड करेंगे एंड, uh, वर्क्स department का बेसिक काम है ऑफिस या फिर जितने भी स्टेशन बिल्डिंग्स हैं, रूम्स हैं, इन सभी का कंस्ट्रक्शन, मेंटेनेंस एंड जितनी भी एसेट्स है, सिविल एसेट्स है, उन सबको मैनेज करना, उन्हें मेंटेन करना, ये सभी काम जो है वो वर्क्स department करता है। सो वर्क्स department में काफ़ी मटेरियल की रिक्वायरमेंट होती है एंड इन सभी चीज़ों के लिए, अ, एक डेडिकेटेड स्टोर भी होता है एंड इसीलिए यहाँ पे जो स्टोर होगा इसे मैनेज करना, ये जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो concern S S C works and A N इन्हीं के ऊपर होती है। So in short permanent way का inspection and management, works department को हैंडल करना एंड ट्रैक मशीन्स को हैंडल करना, ये तीनों रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ जो है वो एडीएन ओपन लाइन को ही करनी होती है। So moving on to the bridge department, जैसे मैंने आपको बताया कि Indian Railways का जो ब्रिज department है वो बहुत ज़्यादा पुराना है एंड यहाँ पे एक ए एन ब्रिज भी रहेंगे। अगेन जिस एडीएन के सेक्शन में ये ब्रिज आएगा पार्टली रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ उस एडीएन की भी रहेंगी एंड ए एन ब्रिज एक अलग पोस्टिंग है, अ, जिनका काम सिर्फ ये ब्रिज का मैनेजमेंट एंड मेंटेनेंस ही होंगे। सो, आप देख सकते हो कि ये सब ब्रिजेस जो है इनकी डिज़ाइनिंग से लेके कंस्ट्रक्शन एंड जो भी मैनेजमेंट चीज़ें होती है वो सभी जो है वो ए एन ब्रिज के वर्क रिलेटेड एक्टिविटीज़ में आती है।
सो ये सब चीज़ें जो थी ये रिलेटेड टू जूनियर स्केल थी एंड जब आपका प्रमोशन हो जाएगा तो आप डी एन बनोगे, डिविजनल इंजीनियर, या फिर अगर आप कंस्ट्रक्शन में चले जाते हो तो आप एक्स ई एन बनोगे। एक्स ई एन का मतलब होता है executive engineer. So after promotion ये दो ही पोस्ट पॉसिबल है, एक डी एन एंड दूसरी होती है एक्स ई एन। तो ये सब चीज़ें थी रिलेटेड टू वर्क। तो चलिए अभी आपको ए डी एन के बंगलों पे ले जाते हैं एंड उन्होंने बहुत ही बेहतरीन तरीके से अपना गार्डन डेवलप किया है। तो let's have a look. So इस तरीके से आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होगी one will be posted in junior scale officer in Indian Railway Services of engineer. तो आई होप आपको ये video पसंद आया। इसमें मैंने बहुत शॉर्ट टाइम फ्रेम में बहुत सी चीज़ें क्लब करने का ट्राई किया है। So thank you very much for watching this video. Stay happy, stay motivated.